असलाम अलेकूम, आज हम बनाएंगे मटन स्टू, बेहतरीन मसालों के कॉम्बिनेशन के साथ एक बेहतरीन स्टू बनता है, पूरा घरी सी खुजबू से महक उठता है, जब इसको सही तरीके से बनाया जाता है, तो चलिए देख लेता है इसकी रेसेपी, तो यह बहुत ही ट इसको हम चॉप कर लेंगे, बहुत फाइन चॉप नहीं कि है मैंने, अगर आप चिकन कस्टू बनाने तो फिर आपको फाइन चॉप करना होगा, क्योंकि चिकन फिर जल्दी घल जाता है, अब यहां पर एक प्रेशर कुकर ले लेंगे और इसमें आधा कब तेल कर लेंगे, अब कुछ साबुत गरा मसाले इसमें डाल देंगे, आधा टीस्पून काले मिर्ज, एक टीस्पून सफेज जीरा, पांक छोटी लाइची, चार पांच लॉंग, दो तीन तेस पत्ते, एक बड़ी लाइची, एक जावित्री का फूल, और एक दाल चीनी का टकुड़ा, इस प्यास को थोड़ा साफ्ट करके इस्टो बनाएं, आप देखेंगे बहुत ही अथी हुश्बू आएगी आपके इस्टो में, तो जब इस तरह से हलकिसी गुलाबी हो जाएगी प्यास, आधा किलो ग्राम इसमें मतन शामिल करतेंगे, अब एक टेबल स्पून भर के मैंने जिसको की चॉप करके इस्तमाल किया है, और एक टेबल स्पून अधरक है, इसको भी फाइन चॉप कर लिया है, तीन-चार मैने साबूत लाल मिश डाली हुई है, आप टेस्ट के इसाब से डालिएगा, और एक टेबल स्पून डालेंगे, इसमें कुटावा साबूत धनिया धनिया को थोड़ा सा कूट कर इस्तमाल करियेगा, इसमें एक टीसपून नमक डाल देंगे, या पर टेस्ट के इसाब से डालिएगा, और एक चॉधा ही चम्मच, इसमें हल्दी का पाड़र डाल देंगे, थोड़ी सी हल्दी डालिएगे, लेकिन बस डालिएगा, बहुत यहां पर थोड़ा सा मटन को भून लेना है तो तीन नट भूनने के बाद हमें दो दर्मियाने साइज के टमाटव डाल देना है अब अब अच्छी तरह से इसको हम दो तीन नट के लिए और भून लेंगे अभी हम इसको बहुत जादा नहीं पूनेंगे जब हम इसको प्रेशर कुक कर लेंगे उसके बाद इसको अच्छे से बूनेंगे एक चौथा कप इसमें दही भी डाल देंगे मिक्स कर देंगे और अब इसमें पाइं डालने की ज़रुरत नहीं है क्योंकि दही और मटन और प्यास अभी कुछ अपना पानी छोड़ती है लेकिन अगर आप रिस्क नहीं लेना चाहते तो आप इसमें दो तीन चमश पाइं डाल दीचे का अब हम इसमें प्रेशर कुकर की लेड लगा उसके बाद गैस की फ्लेम को दीमा कर देंगे और लो फ्रेंपर तकरीब था में दस मेट के लिए इसको पका लेंगे जब इसका प्रेशर खुझ से निकल जाएगा हमें गैस की फ्लेम को फिर जाओन कर देना है और अब हाई फ्लेम पर हमें इसको खोब अच्छे से भून तो 7-8 मिट के लिए खुब अच्छे से भून लेंगे या पिर जब तक भून लीजे जब तक जो इसमें पानी दिखाई दे रहा है वो ड्राय नहीं हो जाता है आप देख से बहुत है दिलिशिस अपने त्यार हुआ है इतनी जबदस इसमें खुश्भू आरी है पूरा घरी से अलहम्दोलिल्ला महक रहा है और टेस्ट इसका लाजवाब है आप ठाएंगे तभी जान पाएंगे कि यह कितना टेस्टी बन कर तयार होता है तो ट्राय कि ज पसंद आईए तो प्लीज वीडियो को लाइक और चैनल को सब्स्राइब करना मत भूलेगा थैंक यू